हलो स्टुडेंट, वी आर बोईं टो एक्स्प्लेंट पार्ट टू, चेप्टा नंबर सेकेंड, ओके इसके पेले के उसमें पार्ट में आपको टेबल्स बताई थी, टू, टू से लेकर 11 तक की जो टेबल से वह आपको एक्स्प्लेंट की थी और आपको बोला का कि उसको करना है, I hope कि सभी ने लांग कर लिए होगी, ना, next अभी में आप टेबल ही पढ़ेंगे, आज ली, write and learn table 12 to 20, अब आपको कहां से कहां तक की टेबल से लेकर 20 तक की, ये पूरी टेबल से आपको लांग करना है, आज का ये टॉपिक है आपका, यहां पर मैंने आपको 12 की ट की, मैं आपको बोल रही हुआ और आपको मेरे सासा की इस टेबल को बोलना ही, मैंने आपको बता रहता है कि जब भी ने को म्ने टेबल लिखते हैं, लिखते हैं, तो जो भी टेबल होती है उसमें, इस टेट की बात करें, तो people 12 number उसमें, तक क्लों करते जा हैं, गड़ से ब यह आपको उपन करना इसी page नमबर पे आपके टेबल मिले ही. Now, let's start. 12 बंजा 12, 12 बंजा 24, 12 बंजा 36, 12 बंजा 48, 12 बंजा 60, 12 बंजा 72, 12 बंजा 84, 12 बंजा 96, 12 बंजा 108, 12 बंजा 120. Okay, अब उसके बार में आप देखें, where press 12 कितना होता? 24, 24 बंजा 12 कितना होता? 36, 26 बंजा 20 बंजा 48, जैसे अगर हम 22 बंजा करते जाएं, हमारा answer आजाता है, बट आपको इसको और ही पढ़ना है और लिखना है. उसके बार next आपकी टेबल आती है 15, क्या होता है? 15 बंजा 50, 52 बंजा 30, 53 बंजा 45, 54 बंजा 60, 55 बंजा 75, 56 बंजा 90, 57 बंजा 105, 58 बंजा 120, 59 बंजा 135, 55, 59 बंजा 150, ठीक है? अब यह जो टेबल से मैंने आपको यहांपर 12 बंजा 15 की explain करी, बागी की जो टेबल से आपको लर्न करना है, अपनी ममी को या आपके ब्रदर, सिस्टरों, बड़े भाईबेनों, उनको भी आप सुना सकते हैं, कौम से कम आपको दिन भार में इसको 4 स 5 ताइमस बोलना है, जितनी बार आप बोलेगे, जितनी बार इसकी प्रैक्टिस करेंगे, उतना आपको इसको अच्छे जे, टेबल सापको लर्न हो रही है, तो आपके पास मैं आज पूरा दिनलर का टाइम है, आपको यह कहां से दिये मैंने आपको टेबल 12 से लेका 20-30, आप 2 से लेका 11 तक की, तो सीखी गया हुए अभी तक, ओके, और आपको यह कौन से पेज नमबर दो मिलेगी, पेज नमबर 11, 12 and 13 होगे, और आपको ज़नी से टेबल लर्न करें, फिर हम नेक्स्ट पार्ट के लिए मैं आऊंगी, तब तक आपको सभी स्टूदेंस को टेब